आज हर आदमी देखो अपने घर ग्रहस्ती कि छोटे-छोटे से जंजटों में, कलहों में अपना जीवन वितीत कर देता है। बेटा पड़ नहीं रहा है, बेटी का विभा नहीं हो रहा है, बेटी ने पड़ भी लिया, उसकी जॉब नहीं लग रही है। कुछ नया जीवन नहीं होता, और छोटे-छोटे दुख अगर हम थोड़ा सा एक ताक पर रख दें, एक ताक पर रखना जानतो, माने एक तरफ रख दें, हमें कोई छोटे-छोटे दुखों की चिंता नहीं है, हमें क्या करना? हमें एक अलग सुक्की यात्रा पर निकलना, और अगर उस सुक्की आत्रा पर निकलने में हमें थोड़ा सा भी कष्ट लगे तो कष्ट तो महशूश करना ही पड़ता है। सुन रहे हो। सफर में धूप तो होगी ही, चल सको तो चलो। क्या कह रहा हूँ? सफर में धूप तो होगी ही, चल सको तो चलो। सभी है भीड में तुम भी निकल सको तुचलो अनंत जीवों की यहां भीड है अगर तुम भी इस भीड में से निकलना चाहते हो तुम निकल सकते हो लेकिन यह मस सोचना कि मैं इस भीड में से तब निकलूँगा जब मुझे सहूलियत मिल जाए महराज आप मैं जो खापी रहा हूं मुझे खाने पीने दो और मुझे भीड में से निकाल लो कोई कष्ट नहीं चाहिए मुझे नहीं समझा रहा है मैं रात में खा रहा हूं, रात में खाने दो मैं ड्रिंकिंग कर रहा हूं, ड्रिंकिंग करने दो मुझे पाण मसाला खाना सब खाने दो अशुद्ध वोजन करने दो ऐसा नहीं होता specify किसी के वास्ते राहें कहां बदलती है किसी के वास्ते राहें कहां बदलती है तुम अपने आपको खुद ही बदल सको तो चलो तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो सभी है भीड में तुम भी निकल सको तो चलो सफर में धूब तो होगी ही सह सको तो चलो यह भी एक सफर है और इस सफर में भी इसलिए इसको मार्ग कहा जाता है मोक्ष का मार्ग यह सफर है, बहुत लंबा सफर है जिस तरह से आपके सफर में अनेक तरह के कष्ट आते हैं इस तरह भी सफर में आते हैं लेकिन इस सफर में उन कष्टों को हस्ते हस्ते सहा जाता है ऐसी तरकीब सिखाई जाती है टेक्निक सिखाई जाती है और आपको वे कश्ट छोटे-छोटे भी रोरो करके सहन करने पड़ते हैं क्योंकि आप सीखते नहीं, आप जानते नहीं कि कैसे उन कश्टों से उबरा जाता है तो ये भी एक रास्ता है, ये भी एक मार्ग है चल सको, तो चलो